नमस्कार आदाब, न्यूज़ क्लिक के डेली राउंड-अप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। दिल्ली दंगों के केस में वकील महमूद प्राचा पर पुलिस की छापेमारी की SCBA और BAI ने की निंदा। मोदी सरकार को कृषि कानूनों को वापस लेना चाहिए, कहना है यशवंत सिन्हा का। कोरोना महामारी के कारण बॉलीवुड उद्योग को भी हुआ हजारों करोड़ का नुकसान। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश भर में आज छह महीने बाद सत्रह हजार से नीचे आए नए मामले। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और बार एसोसिएशन ऑफ इंडिया ने वकील महमूद प्राचा के घर पर हुई पुलिस की छापेमारी की निंदा की है। ये छापेमारी दिल्ली दंगों के सिलसिले में हुई थी। प्राचा दिल्ली दंगों में आरोपी बनाए गए कुछ लोगों का केस लड़ रहे हैं। सोमवार को जारी किए गए एक स्टेटमेंट में SCBA ने कहा कि पुलिस द्वारा एक वकील के घर पर की गई छापेमारी बुरी मंशा वाली है, जबकि छापेमारी का सीधा संबंध बार के सदस्यों से संबंधित नहीं था। एक वकील द्वारा अपने पेशे को निडर और निष्पक्ष ढंग से चलाने के लिए उद्देश्यों का इस कार्रवाई से उल्लंघन होता है। स्टेटमेंट के मुताबिक वकील मुवक्किल विशेषाधिकार के तहत सुरक्षित जानकारी को इस छापेमारी में जब्त किया गया है, जबकि यही पुलिस इन क्लाइंट्स की जांच कर रही है। इस जब्ती से आरोपियों के अधिकारों पर पूर्वाग्रही ढंग से प्रभाव पड़ेगा। यह गैरकानूनी कार्रवाई है और एक वकील व उसके क्लाइंट को प्राप्त सभी सुरक्षा प्रावधानों का उल्लंघन करती है। न्यूज़क्लिक के साथ एक एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में यशवंत सिन्हा ने कहा कि कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों का आंदोलन नरेंद्र मोदी सरकार के लिए एक सबसे बड़ी चुनौती है। सत्ता में बैठे लोगों की मंशा पर सवाल उठाए जा रहे हैं। नए कानूनों का विरोध करने वालों का मानना है कि नए कानून कॉरपोरेट घरानों के पक्ष में हैं और आम जनता के नहीं हैं। आइए सुनते हैं।
किसानों के बीच में, मैं तो महाराष्ट्र में किसानों के बीच में गया, मैं मध्य प्रदेश में किसानों के बीच में गया जब मैं ठीक ठाक था कुछ साल पहले, और मैंने पाया कि जो भी व्यवस्था है उसमें किसान को उसकी उपज का सही मूल्य नहीं मिल रहा है। जैसे एक उदाहरण मैं बताऊं आपको, मक्का का किसान है, वो गया मंडी में, या सोयाबीन का किसान है, वो गया मंडी में अपने उपज को बेचने के लिए। अब वहां पर पहले तो ये होगा कि अगर उसमें एक एमएसपी लागू भी है तो लोग उस एमएसपी पर खरीदने को तैयार नहीं होंगे, जो वहां पर ट्रेडर्स हैं। सरकार खरीदती नहीं है, सरकार जो खरीदती है वो जो प्रोडक्शन है उसका एक अंश। अगर किसी किसान ने 10 क्विंटल मक्का पैदा किया तो एमएसपी पर सरकारी एजेंसी कहेगी हम तुमसे दो क्विंटल खरीदेंगे, आठ क्विंटल तुम जाकर मंडी में किसी ट्रेडर को बेच दो, और ट्रेडर उसको एमएसपी नहीं देगा, बहुत कम दाम पर वो खरीदेगा। तो एग्रीकल्चर को नुकसान होता जा रहा है। दूसरा, आप जानते हैं कि हमारे देश में एक इंडस्ट्रियल इकोनॉमी है, एक एग्रीकल्चरल इकोनॉमी है। इन दोनों के बीच में जिसको कहते हैं टर्म्स ऑफ ट्रेड, वो एक सिद्धांत लागू होता है। और आप देखेंगे कि over a period of time जो टर्म्स ऑफ ट्रेड है एग्रीकल्चरल इकोनॉमी का और इंडस्ट्रियल इकोनॉमी का, वो ज्यादा इंडस्ट्रियल इकोनॉमी के पक्ष में होता जा रहा है। अगर किसान एक क्विंटल कोई भी अनाज बेचता था, उससे जो उसको धन प्राप्त होता था, उससे वो मान लीजिए कि लोहा, सीमेंट ये खरीदना चाहता था, तो आज उसी को प्राप्त करने के लिए मैं एक ऐसी इमेजिनरी बात आपसे कह रहा हूं कि उसको आज दो क्विंटल या तीन क्विंटल उसी को बेचना पड़ेगा। तो टर्म्स ऑफ ट्रेड जो है वो लगातार किसान के खिलाफ होता जा रहा है, और सरकारी वादे जो है उस पर सरकार खरा नहीं उतर रही है, जिसके चलते किसान जो है वो तकलीफ में है और आंदोलन के लिए मजबूर है।
यशवंत सिन्हा जी, सरकार कह रहे हैं हम ये जो एमएसपी है, जो न्यूनतम साझा मूल्य है, हम देने के लिए तैयार है, हम लिखित रूप में देंगे। आपके कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर जी बार बार कह रहे हैं कि सारे कानून में आप जो संशोधन चाह रहे हैं हम तैयार है। एपीएमसी, बाहर के मंडी, फिर भी जो आंदोलन कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि आप पहले कानून रद्द कीजिए, कानून वापस लीजिए और यह कानून वापस लेने के लिए तैयार कीजिए, उसके बाद हम बात करेंगे। तो एक तरह से सरकार और जिन लोग आंदोलन कर रहे हैं, एक नहीं लगभग 40 संस्थाएं हैं, कहीं तो कोई समझौता का कोई संभावना मैं नहीं, नहीं देख रहा हूं। जहां पे
नहीं, देखिए Paranjoy जी, मैं एक बात आपसे कहना चाहता हूं। हमारा जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है ना, मैं उस तरफ आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं। मुझे घोर आश्चर्य हुआ जब मुझे पता चला किसी न्यूज रिपोर्ट से कि पहले पांच वर्षों में मोदी जी की सरकार ने स्टैंडिंग कमेटी जो है पार्लियामेंट की, उसमें केवल 25 प्रतिशत ही कानून जो दोनों सदनों में पेश हुए उसको भेजा डिटेल्ड एग्जामिनेशन के लिए एंड रिपोर्ट के लिए। और पिछले एक साल में एक भी कानून जो संसद के दोनों सदनों में पेश हुआ, एक भी कानून स्टैंडिंग कमेटी को नहीं गया है। ये इतनी पार्लियामेंट्री सिस्टम के दृष्टिकोण से इतनी गंभीर बात है कि पार्लियामेंट में ये मुद्दा क्यों नहीं उठता, मुझे आश्चर्य है। क्योंकि आप पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमिटीज को दरकिनार नहीं कर सकते हैं। और मैं अपने समय की बात आपको बताता हूं, जब मैं एक फाइनेंस कमेटी का अध्यक्ष हुआ करता था, उस समय अनेक हर कानून आता था हम पास, हम बेदम थे कानूनों के एग्जामिन करते करते। अब कोई कानून नहीं जाता है, तो पार्लियामेंट्री सिस्टम का घोर उल्लंघन। अभी ये तीनों जो फार्म लॉज आए, एक मिनट, तीनों जो फार्म लॉज आए, ये पहले ऑर्डिनेंस आए और फिर जबरदस्ती उनको लोकसभा राज्यसभा से पास कराया गया। राज्यसभा के दृश्य आपको याद होंगे, सारा ऑपोजिशन के बावजूद रेल रोड किया गया, जबरदस्ती पास कराया गया। इनको क्यों नहीं भेजा है स्टैंडिंग कमेटी को? इतने महत्वपूर्ण कानून थे तो वहां भेजना चाहिए था ना। आपने कहा कि आज कह रहे हैं कि हम क्लॉज बाय क्लॉज डिस्कशन करने को तैयार है, तो क्लॉज बाय क्लॉज डिस्कशन अगर वहां करने के लिए भेजा होता तो स्टैंडिंग कमेटी क्या करती? वो फार्मर ऑर्गेनाइजेशंस को बुलाती, ये 40 ऑर्गेनाइजेशन जो आज आंदोलनरत है उनको बुलाती, उनसे विचार विमर्श करती, अपना अपने सिफारिश करते समय उनके जो रिकमेंडेशंस थे उनको ध्यान में रखती और एक अच्छा कानून पार्लियामेंट से पास होता।
एक मिनट,
लेकिन अगर आप ये समझ लें, एक मिनट, आप ये समझ लें परंजय जी कि मैं ही सर्वज्ञानी हूं, मैं ही सर्वश्रेष्ठ हूं, मैं सब कुछ जानता हूं, मेरे अलावा कोई दुनिया में कुछ नहीं जानता है, तो फिर ये सिचुएशन आएगा। सरकार के लिए सामने क्या रास्ता है? सरकार के सामने एक बहुत साधारण रास्ता है। अगर सरकार गरूर पर नहीं कायम है, जिद पर नहीं कायम है, सरकार को कहना चाहिए किसानों को कि हाँ भाई, हम इन कानूनों को वापस लेते हैं, हम इन कानूनों को दोबारा पेश करके आपके सुझाव के अनुसार इसको स्टैंडिंग कमेटी को भेजेंगे, स्टैंडिंग कमेटी सिफारिश करेगी, उसके बाद दोबारा इस कानून को पास कराएंगे जिसमें आपको एतराज नहीं होगा। ये कर ले अगर सरकार, तो सरकार की क्या प्रतिष्ठा मिट्टी में मिल जाएगी? क्या सरकार की प्रतिष्ठा बढ़ेगी नहीं कि उन्होंने बड़प्पन दिखाया, किसानों की बात सुनी और कानून को वापस लिया? जनता एक बात बहुत आसानी से और जल्दी समझ लेती है, और वो है सरकार की नीयत को। सरकार की नीयत के ऊपर जिस दिन जनता को शक हो जाएगा ना, तो अगर जनता द्वारा लोक हित में भी उठाया हुआ कदम है तो लोगों को सहसा उसके ऊपर विश्वास नहीं होगा।
इस सरकार की नीयत के ऊपर आज के दिन लोगों को शक हो गया है। दूसरी बात कि सरकार के कई ऐसे कार्यकलाप हैं जिससे कि ये जाहिर होता है कि सरकार चंद कॉरपोरेट घरानों के लिए काम कर रही है, आम जनता के लिए काम नहीं कर रही। और इसीलिए अगर आप समझते हैं कि आप देश के लोगों की भलाई के लिए, मजदूरों की भलाई के लिए, किसानों की भलाई के लिए, नौजवानों की भलाई के लिए कुछ कदम उठा भी रहे हैं तो उस पर लोगों का विश्वास नहीं जमता है। और जिस तरह कुछ कॉरपोरेट्स ने तरक्की की है पिछले पाँच छह वर्षों में, उससे ये शक और गहरा होता है कि नहीं, सरकार कुछ कॉरपोरेट घरानों के लिए ही काम कर रही है, आम जन के लिए काम नहीं कर रही है। पहले की बात आपने पूछी, कभी आपको याद होगा कि भाषणों में नेता लोग बोलते थे टाटा बिरला, क्योंकि उस समय टाटा बिरला का नाम बहुत था। तो अगर बेहिसाब कोई संपत्ति इकट्ठा करे, बेहिसाब तरक्की करे, तो लोगों का ध्यान उस तरफ जाएगा, लोग शक की निगाह से उस तरक्की को देखेंगे।
पिछले कई सालों से देश की अर्थव्यवस्था कमजोर पड़ती दिख रही है, परंतु इस कोरोना वायरस महामारी ने अर्थव्यवस्था की कमर तोड़ कर रख दी है। इससे देश का कोई भी उद्योग नहीं बच पाया है। देश में आर्थिक सभी क्षेत्रों की तरह यह साल भारतीय फिल्म उद्योग के लिए भी बहुत मुश्किलों भरा रहा है। कोरोना वायरस महामारी के कारण लागू लॉकडाउन में निर्माण रुक गए, सिनेमाघरों के दरवाजे बंद हो गए, जिससे हजार करोड़ रुपए का नुकसान हुआ और इस उद्योग से जुड़े हजारों लोग बेरोजगार हो गए। कोरोना वायरस महामारी ने इस उद्योग के लिए साल 2020 में अप्रत्याशित चुनौती पेश की, जिससे मनोरंजन उद्योग पूरी तरह ठहर गया। हालांकि कितना नुकसान हुआ है इसका कोई सटीक आंकड़ा नहीं है, लेकिन कुछ अंदरूनी सूत्रों का अनुमान है कि नुकसान 1500 करोड़ रुपए से लेकर 1000 करोड़ रुपए तक हो सकता है। उन्होंने कहा कि सिंगल स्क्रीन थिएटरों को महीने का नुकसान 25 से 75 लाख रुपए के बीच हुआ होगा। ट्रेड एनालिस्ट अमूल मोहन के मुताबिक एक साल में करीब 200 हिंदी फिल्में बनती हैं और बॉलीवुड की सालाना बॉक्स ऑफिस की कमाई 3000 करोड़ से कुछ ज़्यादा ही होती है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार 29 दिसंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में आज छः महीने बाद 17,000 से कम यानी 16,432 नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से आज देश भर में दो दो सौ बावन मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित 24,900 मरीजों को ठीक किया जा चुका है और कुल एक्टिव मामलों में 8,720 मामले कम हुए हैं। देश भर में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर एक करोड़ दो लाख चौबीस हज़ार तीन सौ तीन हो गई है, जिनमें से अब तक एक लाख अड़तालीस हज़ार एक सौ तिरपन मरीजों की मौत हो चुकी है।
स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में रिकवरी रेट बढ़कर पिचानवे दशमलव बयानवे फीसदी हो गया है, यानी कुल मरीजों में से अब तक अट्ठानवे लाख सात हज़ार पाँच सौ उनहत्तर मरीजों को ठीक किया जा चुका है। देश में अब एक्टिव मामलों की संख्या घटकर दो दशमलव बासठ फीसदी यानी दो लाख अड़सठ हज़ार पाँच सौ इक्यावन हो गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी ज़रूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।